जिले में चुनावी माहौल में गर्मी पैदा करने के लिए सत्ता व मुख्य विपक्ष की राजनीति से लगातार दूर चल रहे तीसरे मोर्चे के नेताओं का मंगलवार को यहां जमघट लगा। इस अवसर पर पूर्व केंद्रीय मंत्री यशवंत सिन्हा ने कहा कि नीतीश कुमार कुर्सी मोह में पड़कर आम लोगों की पीड़ा को भूल गए हैं। वे किसी भी तरह से हमेशा कुर्सी से चिपक कर ही रहना चाहते हैं। कोरोना जैसे महामारी के बीच भी विधानसभा का चुनाव कराने की उनकी छटपटाहट इस बात का प्रमाण है। सिन्हा मंगलवार को यहां पूर्व सांसद डॉक्टर अरुण कुमार के समर्थकों व भारतीय सबलोक पार्टी व तीसरे मोर्चे के द्वारा जनसंवाद यात्रा को लेकर यहां कृष्णा गार्डन में आयोजित एक कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। पूर्व केंद्रीय मंत्री सिन्हा ने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जानते हैं कि अगर समय पर चुनाव नहीं हुआ तो उन्हें फिर कुर्सी नहीं मिलेगी, लेकिन वे जो भी करें उनके मंसूबे को अब सफल नहीं होने दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि बिहार की स्थिति बदतर है। पूर्व केंद्रीय मंत्री देवेंद्र प्रसाद यादव ने कहा कि सरकार जनता की आवाज को दबाने का काम कर रही है। जो भी लोग अन्याय के खिलाफ बोल रहे हैं सरकार उसे दबा रही है। पूर्व केंद्रीय मंत्री नागमणि ने कहा कि सरकार सत्ता के माध्यम से जातिवाद का खेल खेल रही है। आरोप लगाया कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सिर्फ नालंदा में ही एक विशेष जाति के विकास करने में लगे हुए हैं। पूर्व सांसद डॉक्टर अरुण कुमार ने कहा कि नीतीश कुमार की सरकार भ्रष्टाचार में डूबी हुई है। S P N nine news room से श्रुति की रिपोर्ट।